आज मैं तुम्हारे लिए एक ऐसे MUTTON BURGER की रेसिपी लेके आया हूँ जो सिर्फ एक सौ तेरह रुपये में बनाया मैंने। अब सबसे पहले इस MUTTON BURGER में जाने वाली सब्जियाँ काट लेते हैं, जिसमें मैं लेटस, टमाटो और अनियंस काटूंगा। इसके अलावा इसमें मैं हैलोपिनोज भी डालूंगा और मटन के मिन्स के अंदर अदरक, लहसुन, ग्रीन चिली भी जाएगी। इसमें ढेर सारा धनिया भी डलेगा, लेकिन इन सब की क्वांटिटी बहुत कम कम डलने वाली है। अब क्योंकि मैं सिर्फ एक बर्गर की कॉस्ट ले रहा हूँ, तो एक बर्गर की कॉस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सिर्फ नौ से दस रुपए की सब्जियां पड़ेंगी। सारी सब्जियां काटने के बाद हम लोग मटन का वो मिक्सचर बनाएंगे जिससे हम टिक्की बनाने वाले हैं। अब यहाँ पे जो मैं मटन का मिक्सचर बना रहा हूँ वो मैं तीन टिक्की के हिसाब से बना रहा हूँ, इसलिए सब्जियां उस अकॉर्डिंग ही डाल रहा हूँ और मसाले भी उसी अकॉर्डिंग डाल रहा हूँ। तीन टिक्की के लिए मैं टू एट्टी ग्राम्स मटन ले रहा हूँ। अगर मैं एक टिक्की की कॉस्ट निकालूं तो वो सिक्सटी सिक्स रुपीज़ पड़ रही है मेरे को। मिन्स करते हुए मैं थोड़ा सा चीज़ भी यूज़ कर रहा हूँ और बाद में आगे जाके मैं टिक्की के ऊपर थोड़ा बटर भी डालूंगा, तो उसका कॉस्ट अराउंड सत्रह रुपये आएगा। एक बार हमारा मटन का मिक्सचर तैयार हो जाए तो उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारे फ्लेवर्स अच्छे से मिल जाएं। मटन को अच्छे से मिलाने के बाद हमें उसे दस मिनट के लिए फ्रिज में रखना है और उसके बाद हमें टिक्की बनानी शुरू करनी है। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपका मटन बहुत सॉफ्ट रहेगा और टिक्की बनाने में बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। मटन की टिक्की बनाने के बाद उसको आधे घंटे के लिए फिर से आप फ्रिज में रख दोगे ताकि वो एक शेप पकड़ ले। तब तक के लिए मैं बर्गर बंस पे थोड़ा बटर लगा के उनको सेक लूंगा। अब सेकना कैसे है? जब भी आप बर्गर बंस को सेक रहे हो तो धीमी आंच पे सेकना है, तभी इतना बढ़िया कलर आएगा। अब टाइम आता है हमारा टिक्की बनाने का। टिक्की बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास कोई भी पैन हो उसके ऊपर आपको थोड़ा सा तेल ब्रश करना और उसके ऊपर अपनी टिक्की रख देनी है। एक बात का ध्यान रखना है, जब आप पहली बार टिक्की रखोगे तब आपका पैन बहुत गर्म होना चाहिए और वो तेज आंच पे रखना है आपको। उसके बाद मटन की टिक्की को फ्लिप कर देना है, गैस को धीरे करना है और मटन टिक्की के ऊपर रख देना है बटर का छोटा सा टुकड़ा। इस तरीके से आपकी टिक्की अंदर से भी जूसी रहेगी। उसके बाद आपको टिक्की को एक और बार फ्लिप करना है और उसके ऊपर चीज का स्लाइस रख देना है। ये ध्यान रखना है कि ये पूरा प्रोसेस पांच मिनट के अंदर अंदर हो जाना चाहिए, नहीं तो आपकी मटन की टिक्की ओवर कुक हो जाएगी। चार बर्गर बंस चालीस रुपए के आते हैं। यहाँ पे मैं एक बर्गर बन यूज कर रहा हूँ तो मैं दस रुपए और ऐड कर लूंगा। उसके अलावा जो सॉस डल रही है, जो मसाले डले हैं, जो तेल का यूज हुआ है, वो सब मिला जुला के टोटल कॉस्ट जो बर्गर का आता है वो एक सौ बारह से एक सौ तेरह रुपए के बीच में आता है। बर्गर को असेंबल करने के लिए सबसे पहले बर्गर का बेस रखा, उसके ऊपर सॉस लगाई, फिर हमारी जो सब्जियां थी वो रख दी और ऊपर रख दी हमारी टिक्की जिसके ऊपर अच्छे से चीज मेल्ट कर दिया था। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा लेटस डालेंगे और बर्गर बन पे सॉस लगा के बर्गर को कंप्लीट कर देंगे। अब हो गया हमारा बर्गर तैयार, वो भी एक सौ तेरह रुपए में। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो से आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर आप चाहते हो मैं ऐसी ही रेसिपीज आपके लिए लाता रहूं तो प्लीज लाइक बटन पे बर्गर बरसाना मत भूलना। साथ ही में आप मेरे चैनल Indian Bawarchi को सब्सक्राइब कर लो अगर आपने नहीं किया है, और वो बेल आइकन होता है वो भी दबा देना ताकि मैं कुछ भी नया अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले पता चल जाए। अब मैं इस बर्गर को एंजॉय करता हूँ मजे से। आपसे मिलूंगा थोड़े टाइम के बाद एक और नई बढ़िया सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।